हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका न्यू Current Job में। जैसा कि आपको पता है कि अगर आप bharat finance में जॉब करना चाहते हैं तो bharat finance में आपको जॉब जो होता है वो बहुत ही जल्दी हो जाता है, क्योंकि दोस्तों और यहाँ पे एक बात ज़रूर ध्यान रखने वाली है कि यहाँ पे आपका ग्रोथिंग भी बहुत ज़्यादा है, बहुत जल्दी प्रमोशन होता है। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट है और फ्रेशर है तो इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और पूरी प्रोसेस आपको बताते हैं, तो वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना है। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बता दे, यहाँ पे लिखा हुआ है वन टू ज्वाइन अस, इसका मतलब है कि आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं भारत माइक्रो फाइनेंस में और भारत फाइनेंशियल में। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों क्या वैकेंसी आई है, सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों बता दे कि यहाँ पे 40 वैकेंसी आई है जो असिस्टेंट ट्रेनिंग के लिए आया है और यहाँ पे आपको फील्ड असिस्टेंट ट्रेनिंग की है, तो फील्ड की जॉब होगी क्योंकि ट्वेल्थ पास आउट है और बैंकिंग सेक्टर में जो जॉब होता है वो ट्वेल्थ पास आउट नहीं होता है, ग्रेजुएशन पास आउट होता है। तो लेकिन यहाँ पे अगर आप ट्वेल्थ पास आउट से भी अगर आप जाते हैं तो आगे चल के एक से दो साल में आप यहाँ पे बन सकते हैं क्या, तो ब्रांच मैनेजर। ठीक है, तो यहाँ पे दो से तीन साल आपको मेहनत करना है और ब्रांच मैनेजर बन जाते हैं। अगर छोटी-छोटी बहुत सारी कंपनियां हैं जो माइक्रो फाइनेंस की है, वहां पे आपको एक साल का एक्सपीरियंस से ही ब्रांच मैनेजर बना दिया जाता है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा पॉइंट है और ऑप्शन है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे दोस्तों फील्ड असिस्टेंट ऑपरेटर का काम क्या होता है कि जो भी महिला संगठन या पुरुष संगठन होता है उसमें लोन प्रोवाइड करवाना। ठीक है, तो एक माइक्रो फाइनेंस का काम ही है छोटे उद्यमी को आगे बढ़ाना। ठीक है, तो 18 से 27 साल आपकी इसमें एज होनी चाहिए। अगर आपका 18 से 27 साल एज है तो आप ये लोन लेने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे मिनिमम आपका ट्वेल्थ पास आउट होना जरूरी है। ठीक है, और यहाँ पे आपको ट्वेल्थ पास आउट के साथ साथ डॉक्यूमेंट आपका होना चाहिए, एजुकेशनल सर्टिफिकेट, जहाँ पे आपका मूल प्रमाण पत्र, आप यहाँ पे अपना मतलब मार्कशीट दे सकते हैं ट्वेल्थ का, और उसके बाद भी आपका इतना में भी हो जाता है। उसके बाद आधार कार्ड, पैन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस। ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पे मैंडेटरी है क्योंकि फील्ड की जॉब है तो आपके पास बाइक और ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे बाइक या स्कूटी कोई भी है तो चलेगा। यहाँ पे अप टू ग्यारह हजार रुपये मिलेगा, प्लस आपको इंसेंटिव मिलेगी। हर एक बैंक में अलग अलग इंसेंटिव होती है, किसी में दस हज़ार होता है, किसी में पाँच हज़ार होता है, किसी में बीस हज़ार होता है, तो हज़ार होता है, किसी में बीस हज़ार होता है। तो हर एक बैंक के अलग अलग इंसेंटिव होती है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे प्लस फ्यूल रिकमेंडेशन, ठीक है, मतलब तीन हज़ार दो हज़ार जितना भी मिले, ठीक है, वो फ्यूल का, तो यहाँ पे आपका पूरा पड़ जाता है, लगभग बीस हज़ार तक आपको मिल जाता है, अठारह हज़ार भी मिलता है, सत्रह हज़ार भी, वो आपके काम पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो अगर आपका काम सही है तो यहाँ पे आपको एक बात जरूर होने वाली है कि यहाँ पे आपका अगर काम सही है तो आपका ग्रोथ भी बहुत जल्दी है। उसी बैंक में, उसी माइक्रो फाइनेंस में आप यहाँ पे मैनेजर भी बन सकते हैं एक से दो साल के अंदर अगर आप अच्छे से काम करते हैं तो।
इंटरव्यू की बात कर ले तो इंटरव्यू दोस्तों कैसे होता है इसमें तो पहले ये जान लीजिए, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग पूरा वीडियो को देखते नहीं है, इसलिए उसको उनको समझ में नहीं आता है। तो इंटरव्यू जो होता है वो होता है जैसे कि आपको पता होगा, इंटरव्यू जो होता है वो पचास नंबर का क्वेश्चन होता है, उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है। तो पचास नंबर का जो क्वेश्चन होता है उसमें पूछा क्या जाता है, तो उसमें जो पूछा जाता है पचास नंबर में मैथ, इंग्लिश, हिंदी, यही सब छोटा मोटा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, जो आप मिनिमम अगर बेसिक अगर आपके पास नॉलेज है तो आप ये इंटरव्यू फेस कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका जॉब हो जाता है। और शुरुआत में अगर आप पंद्रह सोलह हज़ार रुपये भी कमा रहे हैं तो बहुत अच्छे खासे हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको ज़्यादा काम भी नहीं है और बहुत जल्दी आप यहाँ पे ग्रोथ भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे अदर जो बेनिफिट आपको मिलने वाली है, life insurance, health insurance, self plus family की इंश्योरेंस हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे अगर एड्रेस की बात करें तो यहाँ पे एड्रेस तो दिया गया है इंदौर, धार, उज्जैन, देवास, खारगोन और रेट लाम, ठीक है, ये दिया गया है। अगर यहाँ पे पूरा एड्रेस की बात करें तो यहाँ पे पूरा एड्रेस भी दिया गया है। ये एड्रेस आपका डेट जो होगा, यहाँ पे एड्रेस आपने देख लिया होगा, डेट जो है वो 24 फरवरी 2023 को सुबह के साढ़े नौ बजे से लेकर दो बजे तक, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए ये बेस्टर ऑप्शन है और इसमें आप जॉब करके ग्रोथ कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इंटरव्यू देना चाहते हैं, कैसे देंगे, क्या आपको अप्लाई कैसे करना है, इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पे न्यू न्यू जॉब से रिगार्डिंग वैकेंसी की जानकारी आपको मिलती रहती है, तो सब्सक्राइब करना जरूरी है। और अगर आप ट्रेनिंग या मतलब ये इंटरव्यू की वीडियो देखने चाहते हैं तो ये आपके लिए ऑप्शन है अच्छा खासा, तो करिए, ये बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। तो कैसी लगी ये वीडियो में कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।